अश्कार दोस्तों मेरा नाम है रंजीत और आप देखना शुरू कर चुके हैं देश के संभीदा कर्मियों का लोग किरिये नेटवर्क न्यूज 444 न्यूज नेटवर्क तो दोस्तों जमीन मालिकों के दिए एक बहुत ही बुरी खबर है जमीन खरिदने और बेचने वाले को लिए भी जो है कि यह खबर अची नहीं है इस खबर को जानने के बाद जो है कि जमीन मालिकों को जो है कि थोड़ी तकलीप पहुंच सकती है साथ ही वैसे लोग जो अब तक वर्स 2024 के फरवरी माह तक जमीन और खरीद बिक्री के मामले में अभी लंबित है खरीद और बिक् चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और सेर कर दीजिएगा तो दोस्तों बीना जमाबंदी और होल्डिंग के जमीन के खरीद बिक्री पर अब रोक लगा दी गई है हाई कोट का यह जो है कि आदेश है और यह है आदेश उस मामले में आया है क कि आज से दो वर्स पहले जो है कि विहार सरकार के द्वारा दो तीन साल पहले एक निबंधन नियमावली में संसोधन कर नियम बनाया गया था कि जिनके नाम से जमा बंदी होगी वह ही लोग जमीन बेज पाएंगे और जो है कि जमीन उन्हीं का बिक्री हो पाएगा इसको लेकर जो है कि निबंधन कर जाले में जो है की काफी फाइले पेंडिंग पढ़नी सुरू हो गई और निबंधन कार्ज बाधित हुआ उसके बाद जाकर कुछ लोगों ने जो है कि हाई कोट में आचिका दायर की और यह आचिका दायर करके जो है कि इस्टे ओडर लिया और य जो है कि हाइकोट ने बिहार सरकार के जो है कि नियम प्रया क्या ही नहीं पाइंगे तो क्या है मुधे हम आपको बताते नियम है कि जमाबंदी जी जिस जमीन को आप बेचना चाहते हैं उस जमीन की जमाबंदी आपके नाम से होना चाहिए और उसका रसीद भी जो है कि लगान रसीद अपडेट होना चाहिए और साथ ही साथ उस लगान रसीद पर खेसरा खाता अंकित होना चाहिए अब मामला इस नांब्हे रहा है और आज पुरबजोगों के नामसे छटियान है कि उनके नाम पर ही खतियान से लायोग और चांवबंदी उनके नाम करते हैं और आज उसमें से किसी के पोटे-पोटे को जमीन बेचने होगा है あенное जब जाएंगे जो अपने नाम से जमाबंदी कराने तो उसके जितने भी फरीकाइन है पटिदार हैं उनकी जो है कि सहमती उसमें होना चाहिए यानि के कुल मिलाकर कोट फटवाडा होना चाहिए तो अब उनका अलग जमाबंदी बनेगा और उस पर खेसरा खाता वगएरा अ आशा में बता रहे हैं क्योंकि जो है कि पुर्भजों के नाम पर जमीन है और जो है कि आज पुरवज ये ठाया और आज जो है कि दर्जान भर है कि उसके फरीकाइन हो गाएं तो वे सारे लोग जब तक समती पत्र नहीं देंगे कोट बट वराड़ा नहीं होगा तब तक जो है कि नई जो है कि रसीद और जमाबंदी कैम नहीं होगी तो यह जो है कि जमिला है वैसे हाइक कोट किया कर रहा है यह सुन लीजिए और फिर हम आपको नियम बताएंगे कि कैसे बेज पाईएगा तो बगैर जमाबंदी और होल्डिंग के जमीन खरीद भिक्री नहीं राज सरकार दुवारा निबंधन नियमावली में किये गए संसोधन को हाई कोट ने सही करार दिया है साथ ही इसे चुनवती देने वाली सभी आचिकाओं को खारिज कर दिया है मुख नयाय धिस नयाय मूर्ति के बिनोद चंदरन और नयाय मिर्ति राजीव राय की खंड़ पीठ ने 21 पन्नों में फैसला राज सरकार के संसोधन को सही करार दिया है इसके बाद 10 अक्टूबर 2019 को जारी किये गए संसोधन अधिसुचना पर कोट दोवारा लगाई गई रोक स्वतह निरस्त हो गई कोट के आदेश पर रोक लगाते समय कहा था कि संसोधन की तीथी के बाद हुए जमीन निबंधन इस के फैसले पर निर्भर करेगा अब जो है कि पदाधिकारी निबंधन करने के लिए इंकार नहीं कर सकते और जो है कि गलट ठाराने का अधिकार सिविल कोट को है तो सवाल यह है कि जो है कि अब निबंधन कराने में और जमीन विक्री में ज जिनके नाम से जम्हाबंदी जब तक कायम नहीं होगा तब तक वह जो है कि जमीन का कुई महत्व नहीं रहेगा उसको भी किया ही नहीं जा सकता है तो महत्पूर्ण जनकारी जो है कि आ जा रही है हाई कोट से निकल कर इसमें संसोधन में यंए है प्रवधान सरकार ने 10 अक्टूबर 2019 को बिहार निवांधन नियम आवली नियम में संसोधित करूप नियम के तहट जोड़ा था कि इसके तहट जमीन खरीद विक्री दान और तभी संभव होगा जब जमीन बेचने वाले या दान से जमाबंदी और होल्डिंग का बेचने वाले या दाता से जमाबं संसोधन के बाद निवन्धन पदा दिकारी अंचल की संपति कि विक्री दान के लिए पेश दास्तवेश पर निवन्धन करने से इनकार कर सकते हैं तो यह कि नियम है और जो है कि इसमें जो है कि फसेंगे वे लोग जो की जमीन ब्यक्री और खरीद करने में अभी तक फैसला था दुखेल यार उनाइस का उसी को जो है कि हाई कोट ने माना था तो इस महतपूर्ण जनकारी को ज्यादा से ज्यादा सियर कीजिए ताकि देश के तमाम लोगों तक यह जनकारी पहुंचे तो मिलते हैं अगली वीडियो में महतपूर्ण खबरों के साथ जय हिंजय भारत जय बिश्यादा